हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो जैसा के आपने थमनेल में देखा इस वीडियो में बात करने वाले हैं सेलफोन लेंस की या फिर आप इसको स्मार्टफोन लेंस बोल सकते हैं और ये कुछ इस तरीके के आते हैं ऐसा बहुत ही सुन्दर सा बैग आया है इसके साथ और इस तरीके का लेंस है छोटा सा इसके जैसे लेंस आपने पहले भी शायद देखे होंगे कुछ वीडियो में लेकिन इनकी प्राइस काफी जाला होती है मतब ऐसे 2000-3000 तक जाती है इसकी प्राइसिंग जो आपने थमनेल में देखा सिरफ 230 रुपए है तो इसको कहां से बाइ करना है और क्या ये वर्थ है या नहीं मतब 230 रुपए के लिए भी अगर अच्छा होगा तभी खिरिदने का फाइदा है तो मैंने आपके विहाब पर पुरी टेस्टिंग कर ली है आपको बताता हूँ कि बाइ करना चाहिए या नहीं और कहां से बाइ करना है विडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेर जरूर किजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर पहली बार चैनल पर आए हैं ऐसी अमेजिंग वीडियोस हम आपके लिए देखे आते रहते हैं तो दोस्तों मैं हूँ रिजट को चली जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि यह जो लेंस है यह एक्चुली में एक अल्ट्रा वाइड लेंस है मतलब के 0.4 एक्स लेंस है अगर आप एक नोर्मल लेंस के उपर इसको लगाएंगे अगर आपके फोन में अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं है तो आप इसको यूज कर सकते हैं और मुझे समझ आया है कि फ्रंट कैमरा जो होता है उसमें अल्ट्रा वाइड केंगल जो है बहुत कम देखनी के लिए मिलता है मतलब रियर में तो आजकल बहुत जाला आ जुके हैं 8MP या फिर 16MP का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको मिल जाता है रियर में लेकिन फ्रंट में जो अल्ट्रा वाइड कैमरा होता है बहुत कम स्मार्टफोन में आपको मिलता है उसके लिए मेरे हिसाब से परफेक्ट चोईस है आप इसको यूज कर सकते हैं लेकिन अगर यह अच्छा काम करता होता तब मैं ऐसा बोलता क्योंकि दोस्तों जो मेरा एक्स्पिरियंस है इस लेंस के साथ सबसे पहले आपको बता दूँ कि अगर आप अल्ट्रा वाइड फोटो देना चाहते हैं तो इस लेंस को लगाने के बाद वीडियो या फोटो की क्वाल स्ट्राइब होता है और उतना मजा नहीं आता मतब अगर आप फोटो या वीडियो से लेते हैं लेकिन इस लेंस का एक बहुत अच्छा फाइदा मैंने नोटिस किया दोस्तों अगर आप मैक्रो शोट्स क्लिक करना चाहते हैं अब मैंने आपको उरड़ी बता दिया वैसे यह अगर आप इसके बोक्स के उपर भी दिखेंगे मताब इसके उपर 0.4x लिखा है लेकिन जैसे के आपको बता है कि जो भी अल्त्रा वाइड वादे लेंस होते हैं उनको आप मैक्रो के लिए भी यूज कर सकते हैं कि वो जादा करीब डाके फोटो क्लिक कर पाते हैं 2MP का होता है बहुत सारे phones में तो होता ही नहीं है अगर होगा भी तो 2MP या फिट 5MP इससे बड़ा नहीं होता लेकिन जो प्राइमरी कैमरा होता है वो 48MP, 64MP 108MP, पता नहीं कितने-कितने MP का होता है तो मेरे हिसाब से macro shots देने के लिए आप इसको definitely use कर सकते है यहां पर मैं आपको samples दिखाता हूँ दोस्तो मैंने एक normal short capture किया है और उसको zoom in किया है 64MP जो normal है, मैं capture कर सकता हूँ दूसरा, मैंने phone का macro lens है 2MP जादा उससे capture किया है और तीसरा, मैंने normal जो अपना primary camera है उसके उपर ये lens दगा दिया उसके बाद मैंने उसको थोड़ा zoom in करके photo को edit किया वो editing के बहुत basic steps है phone में ही मैंने किया है, वो मैं आपको बता दूँगा और ये 3 outputs आप देख सकते हैं जो के मैंने capture किये है normal lighting में, हाला कि अगर आप अच्छी बाहर जाके नहीं macro shoots लेंगे तो इससे बहतर quality भी आप दे पाएंगे लेकिन अगर आप यहां पर comparison देखेंगे दोस्तो clearly आप notice कर सकते हैं कि इसके साथ जो macro photos आती हैं बहुत ही ज़्यादा amazing आती है उसके दो reasons है पहली चीज़ आप phone के primary camera जो के आपका 48 या 64 megapixel दाल camera है उसकी मदद से macro shoots ले रहे हैं दूसरी चीज़ उसके colors और उसका depth effect बहुत ही ज़ादा cinematic role play करता है जब आप macro shoots लेने जाती है नोर्मल macro camera जो है बिल्कुल भी depth effect आपकी photo में नहीं लेकिया था लेकिन अगर आपको macro object के साथ depth effect भी जही है अपने photo में उस time यह बहुत अच्छे से काम कर सकता है live अगर आप देखेंगे यहाँ पर अभी यह जो आप angle देख रहे हैं यह मैं इसके साथ shoot कर रहा हूँ जो मैंने sense को attach किया हुआ है अगर मैं इसको उतार देता हूँ तो आपका area जो है बहुत कम हो जाता है दोस्तों लेकिन अगेन यह चीस बोलना चाहूँगा कि ultra white के मामले में बहुत कम details capture करता है macro shorts के लिए definitely आप इसको use कर सकते हैं लेकिन ultra white में अगर आपको just दिखाना है बहुत बड़ी जगा एक room आपको दिखाना है एक अंदाजा देना है तो आप इसको use कर सकते हैं लेकिन अगर आपको बकुत detail photo चाहिए तो ultra white के लिए आप इसको use नहीं कर पाएंगे तो पहले तुम्हें यह बता दूँगी इसको अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मैंने इसको कहां से खरीदा है तो मैंने इसको minisoo के store से खरीदा है दोस्तो अगर आपके शहर में कोई भी mall है अगर आप mall में जाएंगे तो generally आपको minisoo का center देखनी के लिए मिल जाता है सब mall में आजकल मिल जाता है तो वहां से मैंने इसको खरीदा सिरफ 230 रुपए में और वहां पर और भी कुछ lenses थे जैसके fish eye lens अगर आप देना चाहते हैं वो भी था खालांकि उसको मैंने test नहीं किया अगर आप उसकी भी testing देखना चाहते हैं तो नीचे comments बताएगा उसको भी मैं purchase करके जरूर से आपके दिख वीडियो बना दूँगा लेकिन अच्छी चीज मुझे यह दखी के काफी थी packing है आपको इसके साथ इसका cover मिल जाता है जिससे आप इसको ऐसे lens को save कर सकते हैं तो खराब ना हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहली बार चैनल पर आये हैं तो ऐसी amazing tech videos और देखने के लिए इस वीडियो को देखने के आपका बहुत बहुत दन्यावाद दोस्तो